नन्हे सिंह जी नमस्कार।
नमस्कार साहब, नमस्कार।
आपका घर बनने का काम शुरू हो गया क्या या फिर अभी शुरू होना है?
नहीं साहब, घर, घर बन गया है, छत पड़ गई है और प्लास्टर भी हो गया है, खाली वो होना है, रंग वंग होना है।
अब तक कितना खर्चा किया?
खर्चा होगा एक लाख दस हजार।
वो सारे पैसे समय पे मिल गए आपको?
जी।
किसी से कर्ज दे करके नहीं लेना पड़ा है ना कर्ज, किसी से ब्याज दे करके?
नहीं साहब, किसी ने लिया पड़ा।
और आपको संतोष है जो पैसे मिल रहे हैं उससे?
हाँ, संतोष साहब है, कोई दिक्कत नहीं।
तो जो पैसे ट्रांसफर हो रहे हैं आपको, आपके खाते में आ जाते हैं। इसके पहले कभी बैंक में जाते थे?
हाँ जी, आते हैं।
कभी बैंक से पैसा वैसा लेना देना करते थे क्या?
ना, कभी कभी नरेगा से आता था, वो ले लेते थे।
अच्छा।
मजदूरी वाला।
हाँ। अच्छा, कब तक घर बन जाएगा?
घर बन गया है, लमसम लग जाएंगे आठ दिन और रंग पेंट होने में।
क्या कितना समय लगेगा?
एक हफ्ता लग जाएगा रंग और पेंट होने में, होने में। जब पैसा आएगा, हाँ हो जाएगा।
अच्छा, एक हफ्ते में हो जाएगा? वाह, फिर तो वहां रहने चले जाएंगे।
हाँ, फिर गृह प्रवेश हो जाएगा साहब।
तो सिर्फ सारे पुराने जो पड़ोसी होंगे उनको छोड़ना पड़ेगा आपको?
नहीं नहीं, छोड़ना साहब क्यों पड़ेगा?
हैं? अच्छा।
पड़ोसी का क्यों छोड़ेंगे?
अच्छा नन्हे सिंह जी, आपने कभी सोचा था कि इस तरह घर बनाने के लिए सरकार सीधे पैसे आपके बैंक खाते में, अकाउंट में जमा करेगी?
जी।
ऐसा कभी सोचा था आपने?
कभी नहीं सर, कभी नहीं सोचा था,
हाँ।
कभी अनुभव नहीं था इसे बात को कि ऐसा समय आएगा।
तो आपके परिवार में बच्चों को पढ़ाते हैं आप?
जी।
अब घर पक्का मिल जाएगा तो बच्चों को पढ़ाएंगे?
बिल्कुल पढ़ाएंगे सर।
क्या बच्चों से पूछते हैं कभी क्या बनना है उनको, क्या पढ़ना है, पूछते हैं कभी आप?
हाँ, पूछते हैं।
बच्चों को कितना टाइम देते हैं?
बच्चे हैं, लड़की चार, एक लड़का है।
हाँ।
दो लड़की की शादी कर दिए हैं।
अच्छा।
हाँ, बाकी एक पढ़ता है छोटा वाला।
हाँ। चलिए, नमस्ते।
नमस्ते सरकार।
तो आपका खुद का घर, ये सपना तो कभी आपने देखा ही होगा।
हाँ सरकार,
तो अभी सपना पूरा हो रहा है।
पूरा हो गए।
अच्छा, अभी जो कच्ची छत का घर है उसमें काफी दिक्कत होती होगी।
हाँ, दिक्कत आवत है सरकार, पानी आवत है, चुअत है, बरसात में पानी चुअत है, ओढ़ना भी भीग जाते हैं, का अनाज भी भीग जाता है, हम भी भीग जाते हैं, बैठे के ठौर नहीं रहता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और अभी पक्का घर बनने से क्या होगा?
बहुत लाभ हो जाएगी सरकार, बहुत अच्छा हो जाएगी, बन जाएगी तो अच्छा हो जाएगी,
हाँ हाँ।
नीक लगेगी, बड़े अभी हम सुरक्षित रहेंगे, लड़का बच्चा रहेंगे।
<laughs> अच्छा, मेहमान भी बहुत आएंगे, पक्का घर हो गया तो फिर मेहमान के लिए बढ़िया बढ़िया खाना बनाना पड़ेगा।
हाँ सर।
अच्छा, आपको पता है कि आपको इस योजना के तहत सहायता मिल रही है, कितने रुपए मिलेंगे आपको कुल?
नहीं सरकार बनाएंगे। सरकार एक लाख बीस हजार।
आपको पक्का मालूम है?
हाँ।
और अगर मानो किसी ने कम भेजा तो क्या करोगे?
नहीं सरकार पूरे मिलेगा।
अच्छा, पक्का विश्वास है आपको सरकार पे?
हाँ सरकार।
अच्छा अच्छा, आपके गांव में पीने के पानी का क्या हाल है? पानी की क्या व्यवस्था करते हैं आप लोग?
कमी है सरकार,
हाँ
बहुत कमी है।
हाँ, चलिए, मेरी आपको बहुत शुभकामनाएं।
हंड पाइप।
बालाजी नमस्ते।
नमस्ते जी सर, नमस्ते।
अच्छा, आप क्या काम करती है बालाजी?
प्रधानमंत्री जी, मैं तो मजदूरी करती हूँ सर।
अच्छा, कहाँ मनरेगा में?
हाँ, नरेगा में भी करती हूँ जी।
हाँ।
भैंस भी पालती हूँ जी।
अच्छा, ये बताइए कि क्या आपको किसी भी सरकारी योजना के लाभ की कभी किसी बिचौलिए को किसी ने कहा होगा आपको मकान देंगे, पांच सौ रुपया मुझे दे दो, हजार रुपया मुझे दे दो, इतना पैसा मुझे, ऐसे कोई किसी ने गड़बड़ किया है आपके साथ?
सब मिल रही है जी। हाँ ना सर जी, मेरे तो घर ही जा कर के अधिकारी और मेरे फोटो वगैरह ले आए थे।
हाँ, तो कोई कोई तकलीफ नहीं हुई?
कोई परेशानी नहीं हुई, कोई तकलीफ नहीं हुई है सर।
अच्छा, पैसा सीधा आपके खाते में आ गया।
अच्छा जी।
अच्छा अच्छा, आपके गांव में बिजली है?
हाँ, बिजली है जी, पानी भी है, कोई परेशानी नहीं है जी।
अच्छा, सड़कें पक्की हैं?
हाँ जी सर।
अच्छा, जब आपका अपना पक्का घर होगा तो आप क्या सोचती हैं, आपके परिवार की सुरक्षा बढ़ेगी, तकलीफ कम होगी, क्या लगता है आपको?
हाँ जी।
घर बनेगा तो क्या होगा?
अच्छा लगेगा जी।
हाँ, तो हमको भी कभी खाने पे बुलाओगे?
हाँ जी बुलाएंगे।
पक्का? क्या क्या पकाती हो आप बढ़िया?
हाँ जी बुलाएंगे।
हैं?
आपको धन्यवाद, बुलाएंगे जी सरकार।
जुड़े इन सभी लाभार्थी भाइयों बहनों, आज दसम गुरु श्री गुरु गोविंद सिंह जी का प्रकाश पर्व भी है। इस पवित्र अवसर पर मैं गुरु गोविंद सिंह साहब के चरणों में प्रणाम करता हूं। मैं सभी देशवासियों को प्रकाश पर्व की हार्दिक बधाई भी देता हूं। ये मेरा सौभाग्य रहा है कि गुरु साहब की मुझ पर बहुत कृपा रही है। गुरु साहब मुझ सेवक से निरंतर सेवाएं लेते रहे हैं। सेवा और सत्य के पथ पर चलते हुए बड़ी से बड़ी चुनौती से भी लड़ने की प्रेरणा हमें गुरु गोविंद सिंह जी के जीवन से मिलती है। सवा लाख से एक लड़ाऊं, चिड़ियों से मैं बाज तड़ाऊं, तवे गुरु गोविंद सिंह नाम कहाऊं। इतना अदम्य साहस सेवा और सत्य की शक्ति से ही आता है। गुरु गोविंद सिंह जी के दिखाए इस मार्ग पर देश आगे बढ़ रहा है। गरीब, पीड़ित, शोषित, वंचित की सेवा के लिए, उनका जीवन बदलने के लिए आज देश में अभूतपूर्व काम हो रहा है। पांच साल पहले मुझे यूपी के आगरा से प्रधानमंत्री आवास योजना इसका शुभारंभ करने का सौभाग्य मिला था। इतने कम वर्षों में इस योजना ने देश के गांवों की तस्वीर बदलनी शुरू कर दी है। इस योजना के साथ करोड़ों लोगों की उम्मीद जुड़ी है, उनके सपने जुड़े हुए हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना ने गरीब से गरीब को भी ये विश्वास दिलाया है कि हां, आज नहीं तो कल मेरा भी अपना घर हो सकता है।
साथियों, मुझे आज ये भी खुशी है कि यूपी आज देश के उन राज्यों में शामिल है जहां गांव देहात के इलाकों में गरीबों के लिए सबसे तेजी से घर बनाए जा रहे हैं। इसी गति का उदाहरण आज का ये आयोजन भी है। आज एक साथ यूपी के 6 लाख से ज्यादा परिवारों को सीधे उनके बैंक खाते में करीब करीब 2700 करोड़ रुपया उनके खाते में ट्रांसफर की गई है। इनमें से 5 लाख से ज्यादा परिवार ऐसे हैं जिन्हें घर बनाने के लिए उनकी पहली किस्त मिली है। यानी इन 5 लाख से ज्यादा ग्रामीण परिवारों के जीवन का इंतजार आज खत्म हो रहा है। ये दिन आप सभी के लिए कितना बड़ा दिन है, कितना शुभ दिन है, ये मैं भली भांति समझ सकता हूं, महसूस भी कर सकता हूं और मन में एक संतोष का भाव और गरीबों के लिए ज्यादा से ज्यादा काम करने की प्रेरणा मिलती है। इसी तरह आज 80,000 परिवार ऐसे भी हैं जिन्हें उनके मकान की दूसरी किस्त मिल रही है। अब आपके परिवार के लिए अगली सर्दी इतनी कठिन नहीं होगी। अगली सर्दी में आपका अपना घर भी होगा और घर में सुविधाएं भी होगी। साथियों, आत्मनिर्भर भारत का सीधा संबंध देश के नागरिकों के आत्मविश्वास से है और घर एक ऐसी व्यवस्था है, एक ऐसा सम्मानजनक तोहफा है जो इंसान का आत्मविश्वास कई गुना बढ़ा देती है। अगर अपना घर होता है तो एक निश्चिंतता होती है।
उसे लगता है कि जीवन में कुछ ऊपर नीचे हो भी गया तो भी ये घर रहेगा, मदद करने के लिए काम आएगा। उसे लगता है कि जब घर बन, बना लिया है तो एक दिन अपनी गरीबी भी दूर करके रह लेगा। लेकिन हमने देखा है कि पहले जो सरकारें रहीं उस दौरान क्या स्थिति थी। मैं विशेष रूप से उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं। गरीब को यह विश्वास ही नहीं था कि सरकार भी घर बनाने में उसकी मदद कर सकती है। जो पहले की आवास योजनाएं थी, जिस तरह के घर उनके तहत बनाए जाते थे, वो भी किसी से छिपा नहीं है। गलती गलत नीतियों की थी, लेकिन नियति के नाम पर भुगतना पड़ता था मेरे गरीब भाइयों और बहनों को। गांव में रहने वाले गरीबों को इसी परेशानी से मुक्ति दिलाने के लिए, गरीब को पक्की छत देने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण शुरू की गई थी। देश ने आजादी के 75 साल पूरे होने तक हर गरीब परिवार को पक्का घर देने का लक्ष्य तय किया था। इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए बीते वर्षों में लगभग 2 करोड़ घर सिर्फ ग्रामीण इलाकों में ही बनाए गए हैं। अकेले प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत भी करीब सवा करोड़ घरों की चाबी लोगों को दी जा चुकी है।